हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे kishori kripa चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फाल्गुन मास की पूर्णिमा के बारे में। उसकी पूजा विधि बताने वाली हूँ, साथ ही बताएंगे कि 2024 में इसका व्रत हमें किस दिन करना है। फ्रेंड्स, पूर्णिमा का हमारे शास्त्रों में बहुत ही ज़्यादा विशेष महत्व बताया गया है। पूर्णिमा तिथि यानी कि आपके समस्त कार्यों को पूर्ण करने वाली तिथि है, समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करती है। तो फ्रेंड्स, आप पूर्णिमा का व्रत करें या ना करें, लेकिन आपको पूजा इस दिन ज़रूर से कर लेनी चाहिए। तो अब बात करते हैं 2024 में हमें पूर्णिमा का व्रत किस दिन करना है। तो पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है 24 तारीख को सुबह में नौ बजकर के पचपन मिनट पे, ठीक है, और समाप्त होगी 25 तारीख को दोपहर में बारह बजकर के तीस मिनट पर। तो अगर आप उदया तिथि के साथ व्रत करते हैं तो आप 25 मार्च को पूर्णिमा का व्रत करेंगे। और क्योंकि पूर्णिमा तिथि में चंद्रमा को अर्घ देने का विशेष महत्व होता है तो 24 तारीख को भी व्रत रखा जाएगा। तो आप अपने यहाँ अपने आसपास में देख लें, जैसे भी लोग कर रहे हों आप वैसे कर सकते हैं। आप 24 या 25 दोनों ही दिन में से किसी भी दिन पूर्णिमा मना सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, होली का त्यौहार है तो आप अपने हिसाब से देख लें, जिस दिन आप अच्छे से पूरा पूजन विधि विधान से कर सकें वो आप ज़रूर करें, लेकिन पूजा और नियम छोड़ें ना। क्योंकि फ्रेंड्स, पूर्णिमा तिथि में माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है, जो कि घर के कष्ट दुख दारिद्र्य को हरती हैं माता रानी। तो आप पूजा नियम ज़रूर से कर लें। और फाल्गुन मास की पूर्णिमा है तो काफ़ी बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है। तो सबसे पहले सुबह में आप जल्दी उठें, स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद सबसे पहले सूर्य देवता को जल चढ़ाएँ, तुलसी महारानी को जल चढ़ाएँ, अपनी दहलीज का पूजन करें और मुख्य द्वार पर बंधन बार लगाएं। उसके बाद ना मंदिर में आप एक चौकी लगा लें, कोई पाटा लगा लें, उस पर पीला या लाल रंग का कपड़ा बिछा लें और अपने घर के सभी देवी देवताओं को आप स्नान कराएं। क्योंकि पूर्णिमा तिथि है तो आप कच्चे दूध से या फिर पंचामृत से स्नान जरूर कराएं। आप चाहें तो अबीर गुलाल से भी आप स्नान करा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि होली का त्यौहार है। तो यहाँ पे देखिए हमने अपने लड्डू गोपाल जी को और लक्ष्मी गणेश जी को अच्छे से स्नान करा लिया है और अच्छे से पोंछने के बाद हम इनको वस्त्र धारण कराएंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपके घर में फ़ोटो हैं तो आप फ़ोटो पर गंगा जल छिड़क के भी शुद्धि कर सकते हैं। और मंदिर को आप एक दिन पहले ही अच्छे से साफ़ सुथरा कर लें। और फ्रेंड्स, पूर्णिमा पर अगर आप ये नियम बनाते हैं कि आप हर पूर्णिमा पर अपने घर में सत्यनारायण भगवान की कथा करेंगे, माता लक्ष्मी की पूजा करेंगे, विष्णु भगवान को, माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाएंगे, तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में दिनों दिन लाभ ही लाभ होता जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए ठाकुर जी का सुंदर सा श्रृंगार हमने कर दिया है। ठाकुर जी को विराजमान करने के बाद अब हम अपने लक्ष्मी गणेश भगवान जी को एक आसन देके थोड़े से अक्षत रख करके उसके ऊपर हम विराजमान कर रहे हैं।
अब माता लक्ष्मी को हम लाल चुनरी उड़ा देते हैं और आप चाहें फूलों की माला पहना सकते हैं या फिर वस्त्र रूपी कलावा भी आप पहना सकते हैं। उसके बाद देखिए थोड़ा सा हमने चावल की ढेरी करके उसके ऊपर कलश की स्थापना करनी है। तो मैं यहाँ पे दीप कलश की स्थापना कर रही हूँ। आप चाहें आप कलश के ऊपर नारियल भी रख सकते हैं। और कलश की स्थापना मैं हमेशा बताती हूँ, कलश में हमें क्या क्या डालना है। गंगा जल, ताज़ा जल डालना है, हल्दी की गांठ, सुपारी, सिक्का, दुर्वा डाल सकते हैं, पुष्प डाल सकते हैं, इत्र डाल सकते हैं, लौंग इलायची डाल सकते हैं, ठीक है। और पंच पल्लव आप लगा के, आम के या अशोक के पत्ते लगा के और उसके बाद आप पूर्ण पात्र रखेंगे चावल से भरा हुआ, उसके ऊपर नारियल या फिर दीपक की स्थापना करेंगे। और अगर आप कलश स्थापना नहीं भी करना चाहते हैं तो एक आप पात्र में जल भर के भी रख सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमने गणेश जी का पूजन किया, भगवान को चंदन लगाया, कुमकुम लगाई और देखिए इस तरह से हमें अबीर गुलाल अर्पित करना है पुष्प में लगा करके। तो माता लक्ष्मी का पूजन, गणेश जी का पूजन किया है और गणेश भगवान को दुर्वा अगर मिल जाए तो आप ज़रूर से चढ़ा दें, मैंने दुर्वा चढ़ा दी है। इसके बाद लक्ष्मी नारायण भगवान का हम पूजन करेंगे और इस तरह से देखिए अबीर गुलाल हमें ज़रूर लगाना है क्योंकि होली का त्यौहार है, होली की पूर्णिमा है। तुलसी पत्र भगवान विष्णु जी को चढ़ाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, जिस घर में भी लक्ष्मी नारायण भगवान का पूर्णिमा तिथि में इस प्रकार से पूजन किया जाता है ना, उस घर में कभी भी दरिद्रता का वास नहीं होता है, समस्त मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। तो यहाँ पे देखिए ठाकुर जी का पूजन हमने कर दिया है, दीपक का भी पूजन हमें ज़रूर से कर लेना है इस तरह से, और फूलों की हम इस तरह से होली कर सकते हैं भगवान के साथ। उसके बाद हम भगवान को भोग लगाएंगे। तो भोग में यहाँ पर केले का भोग लगा रही हूँ, पेड़े हैं साथ में। माता लक्ष्मी के लिए हम बताशे का भोग लगाएंगे। आप किसी भी ऋतु फल का कोई भी मिठाई आप भोग लगा सकते हैं, ठीक है। और अगर आप सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं मेरी तरह से तो आप पंजीरी और पंचामृत का भोग लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। और माता लक्ष्मी के लिए आज के दिन आप खीर ज़रूर बनाएं घर में, खीर बनाना बेहद शुभ होता है पूर्णिमा तिथि में। और अगर आप पूर्णिमा तिथि में खीर से हवन करते हैं तो आपको धन लाभ होता है, ठीक है। तो और एक चीज़ मैं आपको बहुत ज़रूरी बता दूं कि 24 तारीख को पूरे ही दिन सर्वार्थ सिद्धि योग रहने वाला है। तो अगर आप इस दिन कोई भी तरह का पूजा पाठ करते हैं, मंत्र जाप करते हैं, तो उसमें बहुत ही ज़्यादा लाभ होता है। तो देखिए हमने दक्षिणा चढ़ा दी है, उसके बाद भोग में तुलसी पत्र ज़रूर से रख दें और सत्यनारायण भगवान की व्रत कथा अगर आप करते हैं तो ज़रूर से करें। तो पूर्णिमा पर व्रत कथा सुनना या पढ़ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। पूर्णमासी व्रत कथा भी आप ज़रूर से पढ़ा करें। इस दिन शिव पार्वती का भी पूजन किया जाता है तो वो भी आप ज़रूर करें। और जो भी अक्षत और पुष्प लिए हैं आपने हाथ में, क्योंकि खाली हाथ कभी भी व्रत कथा नहीं पढ़ते हैं।
तो वो भगवान को अर्पित कर देंगे। उसके बाद हम करेंगे आरती की तैयारी। तो मैं यहाँ पे लौंग और कपूर से आरती कर रही हूँ। आप भी इस दिन घर में कपूर की धुनी ज़रूर दें और हो सके तो हवन ज़रूर करें। हवन आप संध्या के समय करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और कोशिश करें कि घर के सभी सदस्य इस पूजा में शामिल ज़रूर हों और सभी लोग साथ में मिलकर भगवान की प्रेम पूर्वक आरती करेंगे। और आज के दिन हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा माता महालक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें, श्री सूक्त का पाठ कर सकें तो बहुत ही अच्छा है। हवन आपको ज़रूर करना चाहिए आज के दिन। इसके साथ सफ़ेद चीज़ों का दान आपको आज के दिन ज़रूर करना है, जैसे कि दूध, दही और चीनी, चावल का दान आप ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, आप अगर अपने घर से बाहर भी कहीं गए हुए हैं त्यौहार करने होली का, तो भी आपको व्रत नहीं छोड़ना है और पूजा नहीं छोड़नी है, ठीक है। आप चाहे ससुराल गए हैं, मायके गए हैं या कहीं पर भी हैं, आप ये पूजन ज़रूर करें। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे राधे।